स्टूडेंट्स, आज हम फिश फार्मिंग की दूसरी टेक्निक को स्टडी करेंगे, that is cage culture fish farm. इसके अंदर बेसिकली बेटा हम क्या करते हैं, हम एक केज लेते हैं और उसको हम किसी भी नेचुरल वाटर बॉडी के अंदर डिप कर देते हैं, जिसकी वजह से इस केज के through free flow of water होता रहता है। लेकिन जो फिशेज़ हैं वो हम स्पेसिफिकली जो स्पीशीज़ को हमें रियर करना होता है उसको हम केज के अंदर ही रखना रखते हैं। अब जो ये केज इंस्टॉलेशन कैसे किसी वाटर बॉडी के अंदर होती है ये आप अपने थंबनेल के अंदर भी देख सकते हैं, ठीक है। तो बेसिकली हम क्या कहते हैं बेटा, केज कल्चर एक ऐसी फिश प्रोडक्शन की टेक्निक है जिसके अंदर हम स्पीशीज़ को एक फ्लोटिंग नेट पैन, एक फ्लोटिंग नेट पैन के अंदर रखते हैं और ये हम एग्जिस्टिंग वाटर रिसोर्सेज के अंदर ही रखते हैं, जिसकी वजह से जो भी बायोटिक, जैसे उसको जो फीड चाहिए होती है ऑर्गेनिक या प्लांट्स होते हैं या एनिमल्स, जिसके ऊपर भी उस स्पेसिफिक फिश की स्पीशीज़ को फीड करना होता है वो उसको मिलती रहती है। और जो सनलाइट है, ऑक्सीजन है, पीएच, टेम्परेचर जो हमें पानी का चाहिए होता है वो भी मेंटेन रहता है। लेकिन हम बस फिशेस को इस कल्चर इस केज के अंदर रखते हैं, ठीक है। तो इसके दो फ़ायदे हैं बेटा, एक तो वाटर का फ्री फ्लो होता रहेगा जिसकी वजह से गैसियस एक्सचेंज होता रहेगा और वेस्टेज की रिमूवल होती चली जाएगी। अगर हम इस केज के करेक्टरिस्टिक फीचर्स की बात करें बेटा, तो ये स्टील, वुड या आयरन का बना होता है। ये एक मीटर क्यूब से लेकर एक हज़ार थाउजेंड्स ऑफ मीटर क्यूब तक हो सकता है, डिपेंडिंग ऑन पर ऑन our need, ठीक है। ऐसा भी हो सकता है कि हमें थोड़े से इस पे हमें सिर्फ एग स्पॉन्स को रखना हो, ठीक है, तो हम छोटा केज यूज़ करेंगे। लेकिन अगर हमें उस यंग वंस को पचास से साठ हज़ार तक हम यंग वंस एक बारी में अकोमोडेट कर सकते हैं। अगर हमें पचास हज़ार साठ हज़ार स्पॉन्स रखने हैं तो हम थाउजेंड्स मीटर क्यूब में इतने बड़े केज को हम लेंगे। अगर हम इसके शेप की बात करें तो ये रेक्टेंगुलर भी हो सकती है, स्क्वायर भी हो सकती है, सिलेंड्रिकल भी हो सकती है। अब इनके हम मेन मेन पार्ट की बात करते हैं। सबसे पहले आता है बेटा केज कवर। केज कवर एक फ्लैप जैसा होता है, एक नेट होती है जो इसको क्लोज करके रखती है, जिसके फ़ायदे हैं या तो मछली इसके इसमें से कूद कर बाहर नहीं जा सकती वाटर बॉडी में, और at the same time birds वगैरह इन फिशेस के एग्स को या इन छोटी फ्राई या फिंगरलिंग्स को नहीं खा सकती, यानी बर्ड प्रेडेशन से बचाव हो जाता है। दूसरा होता है बेटा फ्लोटेशंस। फ्लोटेशंस छोटी छोटी रबड़ लगी हुई होती है इस केज के अंदर, ठीक है। वो क्या करती है बच्चे कि इस केज को सरफेस के ऊपर फ्लोट करने में हेल्प करती है, ठीक है। ये मेटल की भी बनी हो सकती है, प्लास्टिक ड्रम्स की भी बनी हो सकती है, पीवीसी की भी बनी हो सकती है। थर्ड है बेटा इसके अंदर जो नेटिंग होती है ये नाइलॉन की होती है और इनके बीच में जो मैश के बीच में डायमेंशंस होते हैं ये one by thirty two inches इतना इनके बीच में डायमेंशन होता है। लास्ट आते हैं बेटा फीडिंग रिंग्स। अगर हम फीडिंग रिंग्स की बात करें, हम इन केजेस के अंदर कुछ रिंग्स को लटका देते हैं जिसके अंदर हम फ़िश फीड भर देते हैं। अब फ़िश आती है, इसमें से अपना खाना लेती हैं और चली जाती हैं, ठीक है। तो फीडिंग रिंग्स क्या होती है बेटा, इसके अंदर हम फ़िश फीड को रखते हैं जिसकी वजह से वेस्टेज बच जाती है खाने की, और सिर्फ हमें इसके अंदर डालना होता है, हम रैंडमली पूरे केज के अंदर फूड को डिस्ट्रीब्यूट नहीं करते, ठीक है। This were general characteristic of a cage being used in the cage culture fish farming. Now talking about advantages and disadvantages of cage culture. अगर हम इसके एडवांटेजेस की बात करें, एक केज को लेना है हमें, वॉट किसी वाटर बॉडी के अंदर इंस्टॉल करना है, इसका मतलब इसकी ईजी इंस्टॉलेशन है। एक बस हमें इतने ही लोगों की रिक्वायरमेंट है जितना हमें केज को उठाकर वाटर बॉडी में डालना है। उसके बाद हमें हार्वेस्टिंग के अंदर भी इतने लोग नहीं चाहिए होते, उसको मेंटेन करने के लिए भी इतने लोग नहीं चाहिए होते। इसका मतलब जो मैन पावर है वो बहुत कम रिक्वायर्ड होती है, ठीक है। एमरजेंसी लेट सपोज कोई सुनामी आ रही है, कोई नेचुरल कैलेमिटी आ रही है, उस केस में हम इसको ईजिली रिमूव कर सकते हैं, जिसकी वजह से हमारा जो डैमेज हो सकता है नेचुरल कॉल्स की वजह से वो ना हो, ठीक है। अब हम इसको मैनेज करना हमें बड़ा बड़ा ईजी है। अब हमें क्या फ़िश फीड देनी है, किस टाइम देनी है, उसको हम बहुत ईजिली रेगुलेट या मैनेज कर सकते हैं, ठीक है। बस हमारा एक बार उस केज को बनवाने में और उसको इंस्टॉल करने में कॉस्ट आ रहा है, उसके अलावा और कोई कॉस्ट भी नहीं है इसमें, यानी हम ये बोल सकते हैं इसके अंदर लेस कॉस्ट है। अगर मान लो, आपको भी पता होगा कि मछलियों के अंदर बीमारियाँ बहुत जल्दी होती हैं और वो एक मछली से एक गंदी मछली पूरे तालाब को गंदा कर देती है, आपने सुना होगा ना। यानी एक गंदी मछली यानी एक डिसीज़ हो जाए किसी फ़िश को तो वो बहुत ईजिली एक दूसरी फ़िश में ट्रांसमिट हो जाती है। तो इस कंडीशन में हम क्या कर सकते हैं, हमारे पास एक क्लोज चैम्बर है जिसके अंदर हमने मछलियों को रखा है, तो हम उनके ट्रीटमेंट को भी बड़ा ईजिली कर सकते हैं, ठीक है। अब हमने इसमें बेटा फ़िश फीड को हमने एक प्रॉपर रिंग के अंदर, फीडिंग रिंग के अंदर डाला था, जिसकी वजह से जो फ़िश फीड है उसकी वेस्टेज मिनिमम हो रही है। तो यानी हम ये बोल सकते हैं हम फ़िश फीड को बहुत समझदारी से यूज़ कर रहे हैं। आर एन डी यानी रिसर्च एंड डेवलपमेंट, अगर इस फील्ड में हमें कोई रिसर्च करनी है, हमें फिशेस की कोई स्पीशीज़ पढ़नी है, बहुत ईजिली हम उसको नेचुरल कंडीशंस के अंदर पढ़ सकते हैं, क्योंकि उसमें बायोटिक और एबायोटिक कंपोनेंट्स तो बिल्कुल नेचुरल ही हैं, ठीक है। अगर हमें फिशेस की सैम्पलिंग करनी है हम वो बड़े प्यार से कर सकते हैं, ठीक है। यानी रिसर्च के की फील्ड में अगर हम इसकी स्टडी करना चाहें तो बहुत ईजिली पॉसिबल है। उसके अलावा जो हैंड हार्वेस्टिंग इसमें से करनी होती है, सिंपली हम नेट की हेल्प से या आ, किसी नॉर्मली फिशिंग क्राफ्ट की हेल्प से हम इसको ईजिली, फिशिंग गियर की हेल्प से हम बहुत ईजिली मछलियाँ पकड़ सकते हैं, ठीक है। This were few of the advantages of using cage culture. अब हम डिसएडवांटेजेस की बात करें बेटा, सबसे पहले जो हम इसमें फीड हम इतना रेगुलेट कर रहे हैं उसको बैलेंस और कंप्लीट रखना खुद में एक चैलेंज हो जाता है कि हमें स्पीशीज़ को स्टडी करना पड़ता है, फिर हमें देखना पड़ता है किस फीड की ज़रूरत है कि उसके नेचुरल कंडीशन में कौन सी फीड हमें कम मिल रही है, ठीक है। तो हमें उसको जो सप्लीमेंट्स वगैरह ऐड करने होते हैं या फिर हमें नेचुरल मेन फूड को भी सपोर्ट करना होता है, वो करना मुश्किल हो जाता है। अब हमने अभी अभी स्टडी किया था कि हम एक केज के अंदर पचास से साठ हज़ार तक मछलियाँ रख सकते हैं, ठीक है। यानी इतनी ओवर क्राउडिंग हो जाएगी, इतनी स्टॉकिंग ऑफ फिशेस हो जाएगी कि उनमें बीमारी होने के चांसेस बढ़ जाएंगे और फिशेस के अंदर मोर्टेलिटी इंक्रीज़ हो जाएगी, ठीक है। ये हमारे पास एक बहुत बड़ा चैलेंज आता है कि उनको डिसीज़ फ्री रखना, ठीक है। अब पानी जो इसके अंदर यूज़ हो रहा है बेटा वो तो बिल्कुल नेचुरल कंडीशंस वाला ही यूज़ हो रहा है, तो अब बाहर का पानी में कोई भी प्रॉब्लम आती है, कोई हैवी मेटल का अमाउंट इंक्रीज़ हो जाता है, उसको कंट्रोल करना, उसको रेगुलेट करना खुद में एक चैलेंज हो जाता है, क्योंकि एक्सटर्नल वाटर की क्वालिटी को हम नहीं रेगुलेट कर पाते, ठीक है। अब cage culture का लीगल स्टेटस खुद में ही एक क्वेश्चन मार्क है, क्योंकि हमारे पास कोई प्रॉपर रेगुलेशंस नहीं है कि हम केज को कैसे लगा सकते हैं, कितना यूज़ कर सकते हैं, क्योंकि ये वॉट हम किसी वाटर बॉडी को एक्सप्लॉइट कर रहे हैं तो वो तो नेशनल और इंटरनेशनल लॉज के अंडर आता है, लेकिन cage culture का अभी तक लीगल स्टेटस डिफाइन नहीं है, ठीक है। उसके अलावा जो फिश फीड है कई बार हमारी रिंग में से निकल के वाटर के फ्लो के साथ बह जाती है, which itself is not good, और ये एज अ लॉस हमें उठाना पड़ता है, इस चीज़ का भी हमें ध्यान रखना पड़ता है, ठीक है। This was about the cage culture. I hope आपको समझ में आया होगा। If you have any doubt you can comment in the comment section. Keep watching. Thank you.